नमस्कार, स्वागत आपका। मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं मुकाबला, यहां सीधे संसद भवन के बाहर विजय चौक से। पहले आपने देखा सनातन को गाली देने की जैसी प्रतियोगिता चली और इसमें खास तौर पर दक्षिण भारत की कुछ पार्टियों के नेता, congress पार्टी के बड़े नेताओं के सुपुत्र, उन तमाम लोगों ने सनातन को गालियां भी दी, कोसा भी, बीमारियों के साथ तुलना भी की। लेकिन अब ऐसा लगता है कि यही लोग, यही नेता और यही दल इससे चार कदम आगे बढ़कर उत्तर भारत, उत्तर भारतीयों और हिंदी भाषियों को कोसने पर तुले हुए हैं। डीएमके के सांसद सेंथिल कुमार ने जिस तरीके से उत्तर भारत के राज्यों को गौमूत्र राज्य कहा, उसकी तपिश अब पूरा इंडिया अलायंस महसूस कर रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी न सिर्फ इंडिया अलायंस को घेर रही है बल्कि खास तौर पर rahul gandhi की घेराबंदी कर रही है कि rahul gandhi इस पर खामोश क्यों हैं। और बात सही भी है, पहले भी जब ये बातें हुई तब भी rahul gandhi का कोई बयान नहीं आया और ना ही इस बार। तो क्या rahul gandhi ये मान चुके हैं कि उत्तर भारत में वो भारतीय जनता पार्टी को, नरेंद्र मोदी को चुनाव में टक्कर नहीं दे सकते? क्या उनके आखिरी आस अब केवल दक्षिण के राज्य बाकी हैं? और अगर ऐसा है भी तो फिर ये हिंदी भाषियों को, उत्तर भारत के राज्यों को, हिंदुओं को गाली देने में मौन सहमति जैसा क्यों प्रतीत हो रहा है? इससे congress पार्टी क्या हासिल करेगी? इंडिया अलायंस के बाकी दलों को इसका क्या फायदा होगा? और क्या ऐसे नरेंद्र मोदी को 2024 में रोका जा पाएगा? इसी पर हम करेंगे बात। हमारे साथ मेहमान जुड़े हुए हैं मुकाबला में। के के शर्मा जी भारतीय जनता पार्टी से हमारे बीच हैं, स्वागत है के के शर्मा जी आपका। अजय कुमार पांडे जी हमारे साथ हैं एलजेपी रामविलास से, स्वागत है सर आपका भी। प्रदीप भाटी जी समाजवादी पार्टी से हमारे साथ हैं, भाटी साहब स्वागत आपका। और अजय उपाध्याय जी congress पार्टी से बस पहुंचने वाले हैं। इससे पहले आपको दिखाते हैं कैसे बड़े बड़े केंद्रीय मंत्री डीएमके के सांसद के बयान पर congress पार्टी को और इंडिया अलायंस को घेर रहे हैं।
ये कभी सनातन संस्कृति के बारे में उल्टा सीधा बोलते हैं, तो हम उनसे पूछना चाहते हैं congress के बड़े नेताओं से कि आप देश तोड़ना चाहते हो क्या? और ऐसा बयान देने के बाद आप माफी भी नहीं मांगोगे, चोरी भी करोगे और सीना चोरी भी करोगे हाउस में, और हमें धमकाओगे भी। और जो विपक्ष के कुछ साथी, i.n.d.i.a के साथी इस देश को नॉर्थ और साउथ में बांटने का प्रयास कर रहे हैं, ये साजिश में बिल्कुल विफल होंगे। और अगर वो माफी नहीं मांग रहे हैं तो हमें लगता है कि rahul gandhi जी भी उनके साथ खड़े हैं, हमें लगता है शिवसेना के उद्धव ठाकरे भी उनके साथ खड़े हैं।
ये स्पष्ट तौर पर नजर आता है कि इनकी सोच हिंदू को, हिंदी को और सनातन धर्म को नीचा दिखाने की है। congress के नेतृत्व वाला घमंडिया गठबंधन, इसका घमंड और अहंकार पराजय के बाद भी चूर चूर नहीं हुआ, बल्कि ये उत्तर भारत को, भारतीयों को और यहां तक कि सनातन धर्म को नीचा दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे।
तो भारतीय जनता पार्टी स्वाभाविक तौर पर इसमें congress पार्टी की भूमिका देखेगी, rahul gandhi क्यों नहीं बोल रहे, ये बातें तो होंगी, लेकिन इतना तो तय है कि इस किस्म के बयान जो हैं ये क्रम में आ रहे हैं, कड़ी में आ रहे हैं, तो इसके पीछे कोई ना कोई सोच तो है, इसके पीछे कैसी पॉलिटिक्स है, कैसी राजनीति की जा रही है और इससे किसे क्या फायदा महसूस हो रहा है, इस पर बात करेंगे। अब अजय उपाध्याय जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं congress पार्टी से। अजय, स्वागत है आपका। डीएमके सांसद आपके इंडिया घटक दल की पार्टी के नेता हैं, उन्होंने जो कल बयान दिया उसको लेकर के चारों तरफ रोष है, पार्लियामेंट में भी इसकी गूंज सुनाई दी, माफी माफी मांगो माफी मांगो के नारे जो हैं आज गूंजते हुए दिखाई दिए हैं। आपको नहीं लगता, आप तो उस अलायंस का हिस्सा हैं, कि ये जो कुछ भी है ये आपके लिए भी डैमेजिंग है, नुकसानदायक है?
देखिए, मुझे लगता है जो बात कही है उन्होंने पूर्णतः अनुचित है, उनको नहीं बोलना चाहिए था। congress पार्टी का क्लियर कट मानना है सर्वधर्म समभाव और वसुधैव कुटुंबकम की जो परिकल्पना इस देश में है, भारत का संविधान जो उसकी आत्मा है, लिंग क्षेत्र भेद और जातियों से ऊपर उठकर, धर्म से ऊपर उठकर हमें भारतीयता को अपनी पहचान देनी है। और उत्तर दक्षिण नहीं, पूरब पश्चिम नहीं, ये देश एक है, हिंदुस्तान हमारा है, हम हिंदुस्तान के वासी हैं, हिंदुस्तानी बन करके हम इस देश के प्रति सोचते हैं और वही हमारा सोच है। सनातन धर्म के प्रति या किसी भी जाति धर्म के प्रति यदि कोई भी बंटवारा है तो एक तरह से नफरत का वो मामला है और हम मोहब्बत वाले लोग हैं, हम नफरत वाले नहीं।
नहीं, अब तो करोड़ों हिंदुस्तानियों के ऊपर तंज है अजय जी, ये गौमूत्र राज्य में रहने वाले, और आप तरह तरह की चर्चाएं देख रहे होंगे, उत्तर भारतीय अनपढ़ होते हैं, कम्युनल होते हैं, महिलाओं को दबाने वाले होते हैं, अशिक्षित हैं, गरीब हैं, इसीलिए यहाँ bjp जीत रही है।
मैं जी देखिए जी
मैं केवल इतना जानना चाह रहा हूँ, क्या ये नैरेटिव आपको किसी भी लिहाज से सूट करता है?
नहीं, ये मेरे लिए नहीं और भाजपा और congress और किसी पार्टी दल के लिए नहीं, देश के लिए नैरेटिव सूट नहीं करता यदि कोई भी ये नैरेटिव चला रहा है तो। पर ये बात जरूर है, भाजपा के लोगों का भी, तरुण विजय जी इनके पुराने साथी हैं, 2017 का इनका एक स्टेटमेंट है, आप देखेंगे इसी नोएडा में आप ही लोगों के समकक्ष उन्होंने रखा था, दक्षिण भारत उत्तर भारत, ये बंटवारे की राजनीति किसी को भी नहीं करनी चाहिए। और गोमूत्र की जहाँ तक बात है, गाय हमारी माँ है और पूरे भारत और पूरे हिंदुस्तान के लिए माँ है, हम उन्हें माँ मानते हैं।
जी
इस तरह की बातों को किसी को भी नहीं लेना चाहिए।
सनातन धर्म की बात हो या अन्य धर्मों की बात हो, मुझे लगता है हिंदू, मुस्लिम, जैन, ईसाई, बौद्ध सब एक हैं।
ठीक ठीक ठीक,
सर्वधर्म समभाव वाली जो परिकल्पना इस देश की है वही इस देश में बहुलता में एकता की बात करती है और यही हमारा संविधान कहता है।
आप जी ठीक सर, ठीक ठीक। शर्मा जी,
हमको संविधान के दायरे में रखकर सबको बात करनी चाहिए।
आपकी पार्टी ने कहा कि इसमें हम देखना चाहते हैं rahul gandhi क्या कहेंगे। rahul gandhi तो कुछ नहीं बोले, उन्होंने पिछली बार भी कुछ नहीं कहा था। congress पार्टी कहती है कि भाई वो हमारे अलायंस का हिस्सा जरूर है, लेकिन अगर एक अलग राजनीतिक दल है, कोई उनको मजबूर नहीं कर सकता कुछ कहने के लिए।
नहीं, rahul gandhi क्यों नहीं बोलेंगे? देश में चूहा मर जाता है तो भी बोलते हैं, लेकिन इतनी बड़ी घटना हो जाए और उनकी जबान बंद रहे तो इसे उनकी मौन समर्थन ही तो माना जाएगा। आखिर ये करोड़ों करोड़ों भारतीयों का अपमान है या नहीं? क्या उनमें जो है rahul gandhi नहीं आते हैं क्या? rahul gandhi जी इसके ऊपर क्यों नहीं बोलेंगे? सोनिया गांधी क्यों नहीं बोलेंगी? क्योंकि वो उनके गठबंधन के भी हिस्सा हैं और साथ ही साथ चिदम्बरम साहब के बेटे किसके हिस्से हैं? वो तो congress के हिस्से हैं। उनका बयान क्या है सनातन के लिए? तो मैं ये कहना चाहता हूं, और यही नहीं, इनके संगठन मंत्री केसी वेणुगोपाल, उनका बयान क्या है? जब सनातन धर्म को समूल नाश की बात कही गई और ये कहा गया कि ये डेंगू है, मलेरिया है, तो केसी वेणुगोपाल का पहला स्टेटमेंट क्या है कि ये जो है बोलने की स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, नंबर एक।
ठीक है,
नंबर दो, यही rahul gandhi जाके केरल में क्या बोले जब इन्हों के अमेठी से इनको हार मिली और उसके बाद वहां जाकर क्या बोले ये? वहां पर भी तो जाके यही बोले ना कि उत्तर भारतीयों की समझ कम होती है। तो ये क्या था बयान? तो इसके मतलब ये है कि इनकी मानसिकता है, इनके मानसिकता बनी हुई है, इसीलिए आज ये मौन साध के बैठे हैं कि हमें बोलना ना पड़े।
नहीं
और यही ये इसका ही ये है कि ये समर्थन। और एक बात कह के और समाप्त करूंगा मात्र, फिर आपका प्रश्न लूंगा।
मैं एक चीज, हाँ
मुंबई की बैठक के बाद इसी डीएमके पार्टी के एक वरिष्ठ नेता ने जाके कहा कि हमारा अलायंस इस बात पर तय हुआ है कि सनातन का समूल नाश करना, इसी एजेंडे पर हमारा जो है वहां पर तय हुआ है। क्या congress ने उनके इस बयान का विरोध किया? एक बयान मुझे बताइए जिसमें कहा गया हो कि नहीं भैया हमारी जो है घमंडिया गठबंधन की बैठक में एजेंडा नहीं है।
नहीं, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि देश पर सबसे ज्यादा वक्त तक राज करने वाली congress पार्टी, ये तो आप नहीं कह सकते कि congress पार्टी में राजनीतिक समझ रखने वाले नेता नहीं है या congress पार्टी को पॉलिटिक्स की समझ नहीं है।
इधर सौरभ जी,
फिर क्यों है ऐसा कि ये लगातार निरंतर ऐसे बयान आ रहे हैं? इसके पीछे कोई तो राजनीति है ना, कोई तो सोच है।
बिल्कुल बिल्कुल एक सोच है जिसका आपने शुरुआत में ही जो है अपने जब व्याख्यान में एक बात को रखा, पूरी तरह से उत्तर भारत से ये समाप्त हो चुके हैं।
और उत्तर भारत से ही नहीं, पूर्वी भारत से भी समाप्त हो चुके हैं। अब इनको आशा की किरण एक दक्षिण भारत में लगती है और ये सोच रहे हैं कि हम दक्षिण भारत में और उत्तर भारत के बीच एक विभाजन पैदा करें और विभाजन पैदा करके कम से कम वहां हमारी कुछ इज्जत बच जाए। ये हालात है। इसीलिए ये बार बार इस बात को उठाते हैं और इस तरह से हिंदुओं के ऊपर उनको अपमानित करना, उनको अगेंस्ट बोलना, घृणा पैदा करना, इसका यानी जहर बोना, क्षेत्रवाद का, भाषावाद का, जातिवाद का, ये कोई इनका पुराना, कोई आज का भी काम नहीं है।
ठीक है। दक्षिण की सीटों पर नजर है, लेकिन उसके लिए जरूरी नहीं है कि आप उत्तर को गाली दें।
देखिए, पहली बात हमारे साथी प्रवक्ता ने कहा, मुझे लगता है कि झूठ सिर्फ बड़े नेता हैं इनके बोलते हैं, सरेआम यहाँ चैनल पर झूठ बोल रहे हैं।
मैं हाँ
कार्तिक चिदम्बरम ने क्या सनातन धर्म के बारे में कहा, पहले तो ये बता दें। कभी उन्होंने सनातन धर्म का विरोध नहीं किया, पहली बात।
नहीं, उन्होंने कहा कि इसमें समानता नहीं मिलती इस धर्म में।
नहीं, रुक जाइए, रुक जाइए, बीच में मैं नहीं बोलता, फिर ये चिल्ला चिल्लवन होने लगेगा, फिर चिल्ला चिल्लवन होने लगेगा, मैं बीच में नहीं बोलता।
उन्होंने कहा सनातन धर्म में तो समानता नहीं मिलती। आपने मुझे कोट किया इसलिए बोल दिया मैंने।
नहीं, खड़गे साहब के बेटे का बयान जरूर था जो कर्नाटक में मंत्री हैं,
सनातन धर्म पर उन्होंने क्या कही, पहली बात। दूसरी बात, केसी वेणुगोपाल का आपने नाम लिया है,
हाँ, खड़गे साहब, प्रियांक खड़गे,
प्रियांक खड़गे।
उन्होंने क्या कहा।
लेकिन मैं कार्तिक जी का भी आपको मंगा देता हूं।
तीसरी बात, केसी वेणुगोपाल जी पर आपने प्रश्न किया, राहुल जी पर प्रश्न किया। अरे भाई, आप अपने निषाद पार्टी के कोई नेता आपके हैं, टेस्ट ट्यूब बेबी कहते हैं भगवान माता सीता देवी के लिए, भगवान राम के लिए आस्था का मामला बताते हैं, क्या आप इस पर कभी कोई कार्रवाई की? क्या बात करते हैं, सबसे ज्यादा झूठ बोलना, दक्षिण और उत्तर को बांटने का काम आप कर रहे हैं। मैं जानते हैं सौरभ जी क्या है, भाजपा के पेट में दर्द क्यों हो रहा है, इन्हें वहां जगह ही नहीं मिल पा रही है।
ये कैसे कर रहे हैं?
दक्षिण भारत के लोग इनको जो है नकारते हैं बार बार, तो इनको बुरा लगता है। भाई हम दक्षिण और उत्तर नहीं करते, ये दक्षिण और उत्तर का जो है पैमाना इन्होंने बनाया है और यही उत्तर और पूर्व भी कर रहे हैं। कोहिमा से कच्छ तक, कन्याकुमारी से कश्मीर तक भारत एक है।
नहीं, ऐसा कहने, केवल कहने से बात नहीं होगी अजय जी, आपको कोई उदाहरण देना पड़ेगा इसके पीछे कि इन्होंने कहां उत्तर दक्षिण की राजनीति की।
और भारत में सियासत के कारण नहीं, बहुत सारे सियासत है।
आपके अलायंस पार्टनर का तो बयान सामने है, गौमूत्र राज कहने वाले नॉर्थ इंडिया को।
आप तरुण विजय जी किस पार्टी में है जरा बताइएगा।
जी
तरुण विजय जी इनके नेता हैं या नहीं है, या छोड़ दिया इन्होंने, उनको हटा दिया है। 2017 का बयान अभी मैं दिखाता हूं, गूगल पर है, देख लीजिए।
अरे भाई, आज के बयान की बात करो ना,
अरे भाई, आज के भी बयान में कभी ऐसा कोई हमारे नेता ने कुछ नहीं बात कही।
आज के बयान में क्या नहीं कहा गया है आप बताओ।
बार बार congress पार्टी आपको इतनी चीड़ दक्षिण भारत से है या आपको इतनी चीड़ पूर्वोत्तर से है, तो आप congress पार्टी के मुंह से बात क्यों कहवाना चाहते हैं? सनातन को गाली आप देते हैं, आपके
अच्छा
एक मिनट,
नेता देते हैं, कोई कार्रवाई किया
चल, एक सब बाकी दो मेहमान
नहीं, मैं
अपने निषाद पर?
मैं चर्चा में ले आऊं, देखिए
निषाद पर कार्रवाई किया?
एक छोटा सा काउंटर कर दूं फिर आप बोल दीजिए।
कोई कार्रवाई
बहुत शॉर्ट, बहुत शॉर्ट,
बहुत
करके दिखाइए, आपके पार्टनर हैं तो
बहुत शॉर्ट,
बहुत छोटा सा कर दूं।
आपने अपने पार्टनर पर तो कोई कार्रवाई नहीं की।
एक सेकेंड,
नहीं, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
और डीएमके जो हमारा ठीक है, इंडिया गठबंधन का वो साथी है, लेकिन हमारे यहाँ एक congress पार्टी का इससे कोई लेना देना नहीं।
हाँ एक मिनट। इतना मुश्किल क्यों हो रहा है उनको समझाना? बट डीएमके को समझाना इतना क्यों मुश्किल हो रहा है भाई? उनकी तमिलनाडु में कोई राजनीति चलती हो समझ में आता है, नुकसान तो वो आपका कर रहे हैं।
अरे भाई, इनसे पूछिए ना सौरभ जी, जरा इनसे पूछिए और निषाद जी को समझाना इनको क्या प्रॉब्लम हो रही है, जो इन्होंने टेस्ट बेबी कहते हैं, जो
नहीं, राहुल जी को समझाना क्यों दिक्कत हुआ आपको? एक
अरे ठीक, एक सेकंड सर, आपको शॉर्ट में कमेंट करना पड़ेगा फिर।
आस्था का केंद्र कहते हैं,
शॉर्ट में मैं बोल देता हूँ,
हाँ अजय उपाध्याय जी और प्रदीप जी।
जरा इनसे पूछिए कि वो हटा है क्या निषाद को?
केवल मैं इतना बोला, वो चुप नहीं होंगे क्योंकि मुझे पता है।
अच्छा ठीक, अच्छा ठीक, बोले।
देखिए, मैंने जो उनके वायनाड का स्टेटमेंट का कोट किया, जो उन्होंने जाके कहा कि उत्तर भारतीयों की समझ कम होती है, उस पर इनका क्या जवाब है? एक जवाब नहीं है।
एकदम नहीं है ये शब्द, आपने इस शब्द को गलत कोट किया है, गलत कोट किया है।
नहीं नहीं साहब, आप
उत्तर भारतीयों के समझ पर उन्होंने प्रश्न नहीं लगाया था।
रुक जाइए। दूसरी बात सौरभ जी, दूसरी बात, नहीं ये झूठ बोलने के लिए आए तो मुझे
एग्जैक्ट शब्द बोलिए क्या था, एग्जैक्ट शब्द बोलिए।
अच्छा एक मिनट, एक मिनट सर, एक
यहाँ कोई जवाब नहीं देना इनका। सुनिए, तो ये बहुत प्रसिद्ध बयान है उनका। दूसरी बात ये कह रहे हैं कि इनको जो है दक्षिण में पैर जमाने में दिक्कत हो रही है, बार बार नकारे जा रहे हैं। मैं सौरभ जी इतना केवल आपको बताना चाहता हूँ कि आज हम देश की तो सबसे बड़ी पार्टी है ही है, सबसे ज्यादा सांसद हमारे देश के अंदर 303 सांसद है। लेकिन यदि मैं उत्तर दक्षिण नहीं करना चाहता, लेकिन यदि ये दक्षिण बार बार कह रहे हैं तो इनको बता दूं इनकी ज्ञानवर्धन के लिए कि दक्षिण में भी हम सबसे बड़ी पार्टी हैं। लोकसभा सांसदों में 29 सांसद दक्षिण भारत से हमारे आते हैं भारतीय जनता पार्टी के, congress के 27 और डीएमके के 23।
मिनट जी।
हम आज भी वहां सबसे बड़ी पार्टी हैं। तो आप हमें ये मत बताइए कि दक्षिण हमारा जो है, दक्षिण में हमारे पास जन समर्थन नहीं
300 में
पांडे जी, पांडे
है।
29, 300 में 29।
जी, पांडे जी, पांडे जी, तो क्या जी, क्या आप इसके पीछे पॉलिटिक्स देख पा रहे हैं? क्या आप पार्टियां भी बांटेंगी देश को उत्तर दक्षिण में?
नहीं, आपने बहुत सही सवाल पूछा सौरभ जी, और जहां तक आपने यहाँ देखा कि congress के प्रवक्ता संविधान को याद कर रहे हैं और कह रहे हैं ऐसा होना अनुचित है, सही नहीं है। अच्छी बात है, हमें धर्म को मानने की स्वतंत्रता है, लेकिन किसी भी धर्म को, लेकिन मुझे लगता है कि यह बयान या congress का यह स्टैंड बहुत देर से आया है, क्योंकि उसी तमिलनाडु में बिहार के मजदूरों पे हमला होता है, चिराग पासवान वहां जाते हैं, congress की सरकार बिहार की सरकार के साथ मिली हुई है, एक बयान नहीं आता है। तो सवाल सिर्फ उत्तर दक्षिण का नहीं है, बिहार में बिहार के मजदूर महाराष्ट्र में पीटे जाते हैं, इनकी सरकार दिल्ली में होती है, कभी तो बयान नहीं आया। दलित की बेइज्जती, रामविलास पासवान की बेइज्जती सरेआम nitish kumar करते हैं, मांझी जी करते हैं, क्या वो संविधान परख है? उस पर congress ने कोई स्टैंड लिया? महिलाओं के खिलाफ लगातार हमले इस देश में होते हैं, क्या congress का कोई स्टैंड आया? मैं तो यही सलाह दे सकता हूं कि नफरत की काई पे आप इस तरह दौरा न करें, गिरकर टूट जाएगी आपकी भी वफा की हड्डियां। जनाब, ये हो क्यों रहा है? जो दक्षिण दक्षिण की दुहाई दे रहे हैं, उस दक्षिण से क्या संदेश आ रहा है? उस दक्षिण से संदेश आ रहा है कि रीजनल पार्टी का दौर समाप्त हो रहा है। आपने देखा कि किस तरह से वहां पे congress को सत्ता मिली, रीजनल पार्टी को जनता ने नकारा। तो अब यह लड़ाई बढ़ेगी, क्योंकि ये भले अपने को इंडिया अलायंस का लीडर मानते हैं, उधर नीतीश जी बौखलाए हुए हैं तेलंगाना के इस मतपत्र के संदेश से, उधर स्टालिन बौखलाए हुए हैं। तो यह चलेगा और congress की कोई सुनने वाला नहीं है। इधर केजरीवाल जी कह रहे हैं मैं बड़ा नेता, उधर इस गठबंधन में आपने rahul gandhi के अलावा किसी को भी स्टार कैंपेनर बन करके जो इनका गठबंधन है प्रचार में जाते देखा। हमारे यहाँ तो अगर बाई इलेक्शन होता है,
अभी तो मौका ही नहीं था इनके पास कि ये और किसी दल को मिलाकर के लड़ते। मध्य प्रदेश में जरूर आलोचना हुई कि अखिलेश यादव के साथ नहीं लड़े।
नहीं आप प्रचार में भी नहीं ले गए किसी को, कोई आपका स्टार कैंपेनर भी नहीं है।
ये बात ठीक है।
तो एक तरफ तो आप कह रहे हैं साथ चलो और राग गा रहे हैं एकला चलो का, तभी तो ममता दीदी कहती हैं आपका अस्तित्व कहाँ है।
नहीं ठीक, एक सेकेंड, नहीं प्रदीप जी मैं आ रहा हूँ एक मिनट में आपके पास। देखिए, लेकिन नहीं, सोच में कहीं कोई बुनियादी बात बैठी हुई है जो अब निकल करके बाहर आ रही है। मैं आपको एक उदाहरण और दे रहा हूँ, आप ही की पार्टी से जुड़ा हुआ। अब तो आपने कह दिया कि आपके सीएलपी लीडर होंगे रेवंत रेड्डी तेलंगाना के अंदर, उनका क्या स्टेटमेंट आया? उन्होंने कहा केसीआर जिनको उन्होंने हराया है ये तो मूलतः बिहारी हैं और बिहारी कुर्मी हैं, इनके दादा परदादा आकर के आंध्रा में बस गए थे, तो और बिहार का तेलंगाना का डीएनए बिहार के डीएनए से सुपीरियर है। अब ये जो डीएनए वाली दुहाई देने वाली बात हो जाती है सर, इसमें कहीं ना कहीं एक बहुत गहरी बीमारी है सोच में।
देखिए, रेवंत रेड्डी जी ने क्या बात रखी है और किस संदर्भ में रखी है, मुझे लगता है आप एक गंभीर पत्रकार हैं और आप इस भावना को समझते होंगे।
मैंने जो आपको एग्जैक्टली बताया यही है, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं।
मुझे लगता है केसीआर के बारे में जो वहाँ पे चीज़ें हैं वो सबको पब्लिक डोमेन में है, वो क्या है, कहाँ से आए हैं, क्या क्या किया है, क्या नहीं किया है।
नहीं, वो तो ठीक है, लेकिन बिहार का डीएनए कमतर होता है साउथ के डीएनए से।
लेकिन हमारे साथी 10 सेकेंड, सिर्फ 10 सेकेंड, 10 सेकेंड दीजिए। हमारे साथी ने जो अभी कहा, अजय जी ने, अजय जी बहुत ही विद्वान वकील हैं और ठीक है कि एलजेपी को ये आज प्रोटेक्ट कर रहे हैं, लेकिन क्या बिहारियों के बारे में जब जब महाराष्ट्र में कांड हुआ, जब जब कार्रवाई हुई, एक एक व्यक्ति का नाम बता दीजिए जो इस पर चर्चा किया हो और वहां जाकर के बिहारियों के साथ हमदर्दी रखने का काम किया हो। हालांकि हम राष्ट्रीय पार्टी हैं, हमारा उद्देश्य किसी जाति, धर्म और क्षेत्र के नाम पे बंटवारा नहीं, चाहे वो दिल्ली हो चाहे वो देश का किसी कोना हो। जो भी व्यक्ति पर यदि कोई अत्याचार होगा तो वो किसी क्षेत्र के नाम पे अत्याचार नहीं है, किसी धर्म के नाम पे अत्याचार नहीं है, भारतीयता और हिंदुस्तान पर वो अत्याचार होता है, हम उसी रूप में मानते हैं। महिलाओं की बात की, कितनी बार मणिपुर में जो कार्रवाई हुई है उस पर ये प्रश्न लगाते हैं। अभी लगाइए अपने साथी पर कि मणिपुर में आज भी घटनाएं हो रही हैं, कल भी इतने लोग मारे गए हैं, कि महिलाओं के साथ बेरहमी से अत्याचार हो रहा है। कोई कुछ तो पूछिए प्रश्न। हर बार congress पर ही प्रश्न पूछिएगा। congress ने दलितों के उत्थान के लिए, महिलाओं के कल्याण के लिए और युवाओं के हित के लिए जो काम किया, अगले 70 साल भी आप लोगों को ईश्वर मौका देंगे तो भी नहीं कर पाइएगा, लेकिन मौका
ठीक है,
तो जनता काहे नकार
नहीं ठीक है,
24 के बाद नहीं मिलेगा, 24 के बाद नहीं मिलेगा, 24 के बाद कोई मौका नहीं है।
दी, जनता काहे भगा दी आपको, जनता काहे भगा दिया तीनों राज्यों से, इतना काम किया तो
नहीं, काम भी क्या किया उसकी भी लिस्ट बता दीजिए।
पूरा देश देख रहा है
इसी
क्या पूरा देश देख रहा है?
आपने क्या किया है, आप पूरा देश
पूरा
संसद में
देख रहा है और
देश ही निर्णय कर रहा है ना।
अंबेडकर जी को हराने का काम किया आपने, इसी संसद में अंबेडकर जी की मूर्ति नहीं लगने दी आपने।
वो अहंकार में मत रहिए, अहंकार किसी का नहीं चला है। जब रावण का अहंकार ध्वस्त हो गया तो हम और आप आदमी
क्या काम किया आपने दलितों
आप
हैं।
के लिए बताइए।
जैसे रावण का अहंकार ही ध्वस्त किया है जनता ने, rahul gandhi का
देख रहा है देश।
नहीं ठीक, गलती का जवाब दूसरे
अहंकार ही, rahul gandhi का अहंकार ही ध्वस्त किया है।
हमने व्यक्तिगत आप पर आक्षेप नहीं लगाया, लेकिन रावण कौन है इस देश में और राम कौन है पूरा देश देख रहा है।
की गलती गिनाना, गाली का जवाब गाली नहीं होना चाहिए, नहीं होता है, लेकिन इनकी बात ठीक है आपके सही। सर एक सेकंड, मैं आपकी बात जैसे क्षेत्रवाद की जहां तक बात है तो ये जहर के बीज बोने वालों की कमी नहीं है। फिर ये क्षेत्रवाद की पॉलिटिक्स जो है, चाहे शिवसेना ने की हो जब आपकी सहयोगी हुआ करती थी, चाहे राज ठाकरे की पार्टी आज भी करती हो, होता है, उसको भी
बंटवारा करने वाले खुद हैं।
नहीं नहीं, देखिए, क्षेत्रवाद की राजनीति का यदि आप बुनियाद देखेंगे सौरभ जी, तो ये नेहरू के जमाने से congress पार्टी का सिद्धांत रहा है।
गलत कहना चाहिए।
और मैं आपको बताता हूं कैसे इस देश के अंदर राज्यों का जो बंटवारा किया गया वो किस आधार पे हुआ?
आ गए नेहरू जी।
क्षेत्र के आधार पे, भाषा के आधार पे। भाषा और क्षेत्र के आधार पर ये सारे राज्य बनाया, ये नेहरू की देन है। इस बीज को बोने वाले, क्योंकि वो जानते थे कि ये एकाकरण होगा तो हम बहुत लंबा नहीं टिकेंगे, इसलिए इस देश को बांटो क्षेत्र के आधार पे, भाषा के आधार पे।
ठीक,
भाई पुनर्गठन तो इन्हीं के समय हुआ है ना।
अच्छा ठीक, भाटी जी,
तो मैं ये कहना चाहता हूं कि ये congress की शुरू से विचारधारा रही है।
छत्तीसगढ़ गलत है, इसका मतलब छत्तीसगढ़ का बंटवारा गलत हुआ, उत्तराखंड का बंटवारा आपने गलत किया और झारखंड का बंटवारा आपके समय में हुआ, तीनों गलत है।
पहले तो देश का बंटवारा इन्होंने किया, इसके बाद पूरे राज्यों का बंटवारा भाषा और क्षेत्र के आधार पे करके देश को बांट के रखा।
अच्छा भाटी जी, सर प्रदीप भाटी जी बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं, मैं माफी चाहता हूं, बड़ी देर में भाटी जी आपके पास आया।
छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश का बंटवारा, उत्तराखंड का बंटवारा और बिहार का बंटवारा इन्होंने गलत किया, इन्होंने आज तथ्य दे दिया,
उत्तर देश के सबसे बड़े सूबे की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी इस वक्त समाजवादी पार्टी।
सर एक बहुत महत्वपूर्ण बात इन्होंने कही है, एक बार सुनिए, एक बार सुनिए।
तथ्य दे दिया आपने, गलत किया, तीनों गलत किया,
नहीं मैं,
इन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड का बंटवारा, झारखंड और जो है बिहार का बंटवारा, क्या ये तीनों राज्यों के बंटवारे का ये विरोध कर रहे हैं इस समय?
गलत किया, इसका मतलब आपने नहीं नहीं नहीं, आप कह रहे हैं, आप बोल रहे हैं, इसका मतलब गलत हुआ, आप समझ ही नहीं पाए।
आपने कहा कि गलत किया, इसलिए मैं कह रहा हूं। नहीं नहीं नहीं, समझ क्या आप कह रहे हैं ये गलत हुआ?
आपको आपके दर्शक समझ गए कि मैं क्या कह रहा हूं।
अच्छा चले, अच्छा चलिए, ठीक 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 ठीक,
नहीं,
आपने जो बात रखी है वो तर्क आपका खुद ही
भाटी जी भाटी जी भाटी
ये क्षेत्र, ये
गलत है।
जी भाटी जी भाटी,
आप
भाषा और जाति के
अच्छा ठीक
कह रहे हैं बंटवारे का मतलब,
आधार पे नहीं हुआ है, ये भाषा और
ठीक ठीक ठीक।
अरे भाई विकास का पैमाना था।
जाति के आधार पे नहीं किया गया।
अखिलेश यादव की पार्टी, अखिलेश आप सर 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 एक पैनलिस्ट बाकी है, उनकी बात सुनिए, उनकी बात सुनिए, आपके गठबंधन के साथी भी हैं।
और नेहरू जी के समय में आपके लोग थे, कितने लोगों ने इस्तीफा दिया पार्लियामेंट से? वाजपेयी जी भी थे, जरा पूछिएगा इस्तीफा दिए थे क्या इस मुद्दे पर पार्लियामेंट में?
जैसा मैंने कहा, देश के सबसे बड़े सूबे की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी इस वक्त, हिंदी बेल्ट का छोड़ें, देश का सबसे बड़ा राज्य है। आपको इस अलायंस में रहते हुए जब अपने ही एक साथी पार्टी के नेता की ऐसी बात सुनने में आती है कि ये गौमूत्र राज्य हैं, तो आप नहीं, आपकी जिम्मेदारी नहीं कि आप इस पर रिएक्ट करें, अलायंस के अंदर रिएक्ट करें? भाटी जी,
धन्यवाद सौरभ जी। देखिए, कोई भी अगर किसी भी धर्म के बारे में कुछ गलत कहता है तो समाजवादी पार्टी उसके साथ बिल्कुल नहीं है, उस स्टेटमेंट के साथ बिल्कुल नहीं है। समाजवादी पार्टी के स्टेटमेंट वो होते हैं जो माननीय अखिलेश यादव जी आपके सामने बोलते हैं या उनके रूप में हम इसको प्रस्तुत करते हैं। हम नहीं मानते कि इसकी ये कोई स्टेटमेंट कोई किसी भी तरह से सही है और इस पर बहुत ज़्यादा डिस्कशन भी हो रहा है। लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण सौरभ जी बात है, जो 2024 का चुनाव आने वाला है, 2022 में लगभग 40 से ज़्यादा वादे ऐसे थे जो भारतीय जनता पार्टी ने किए थे, उसमें अगर मैं प्रमुखता 5 मुद्दे भी गिना दूं तो शर्मा साहब उसका जवाब नहीं दे पाएंगे। किसान की आय दुगनी होनी थी, लागत दुगनी हुई, किसान की आय आधी हो गई। 5 ट्रिलियन की इकोनॉमी 2022 में बननी थी, उसके करते 25, 27, 32 और 35 में होके जा रही है। लेकिन क्या इकोनॉमी आप कहते हैं 10 से हमने 5 पे लिया है और 3 पे ले आएंगे, उससे आम जनमानस का कोई फ़ायदा हुआ? नहीं हुआ। उसका रीज़न मैं बताता हूँ। प्रति व्यक्ति आय अगर आप देखेंगे तो जो 2004 से 14 की सरकार भी रही उससे भी 25% कम है प्रति व्यक्ति आय में ग्रोथ। उसके अलावा आप देखिए महंगाई, बेरोजगारी चरम सीमा पे है, 45 साल का रिकॉर्ड सब तोड़ दिया गया है। उसके बाद प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि अब कोई जाति नहीं है, सिर्फ गरीब, महिला, युवा और किसान एक जाति है।
जी
अगर ये सब सिर्फ जाति हैं तो ये चुनावी रिटोरिक से ज़्यादा कुछ नहीं है, वो सिर्फ वोट लेना चाह रहे हैं। अगर ये उसमें सच्चाई होती ज़रा सी भी तो ये बताइए, गरीब जब EWS का आरक्षण हुआ 10% का, तो गरीब में आपने बंटवारा कैसे कर दिया कि पिछड़ों का हक नहीं मिलेगा उसके अंदर?
ठीक है,
आपके लिए तो एक ही जाति थी। जब प्रधानमंत्री जी खुद इसको ये कहते हैं कि हमने गरीब, मैं पिछड़े वर्ग से आता हूँ, कैबिनेट मिनिस्टर्स का पहली बार कोई जातियां लिखी गई प्रेसिडेंट और पूर्व प्रेसिडेंट के बारे में कहा गया हो, तो क्या ये ऑन ऑफ बटन है कि माननीय प्रधानमंत्री जी एक बार कहते हैं जातियां नहीं है और दूसरे ही पल जातियां का भेदभाव खत्म हो जाता है? ये आप इस बात को समझिए।
ठीक है,
और कोई इसमें ऐसा नहीं है।
ठीक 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 ठीक।
1979 में भी जब आप देखेंगे भारतीय जनता पार्टी खिलाफ खड़ी थी मंडल कमीशन के, उसके खिलाफ, तो
अच्छा भाटी जी, ठीक, आपकी बात आई सर, मुझे ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा। आपने कहा जब ये जातियां गिनाते हैं, राष्ट्रपति किस कौन से समाज से आते हैं ये बताते हैं, प्रधानमंत्री अपनी जाति बताते हैं, मंत्रियों की बताते हैं, तो ये विभाजन कर रहे हैं देश के अंदर। ठीक है, जवाब लेंगे शर्मा जी से, एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन विभाजन की राजनीति कौन कर रहा है, किस फायदे की सोच के साथ कर रहा है और क्या फायदा वाकई किसी को होगा इससे, चर्चा हमारी जारी रहेगी मुकाबला में।
बिल्कुल।
एक छोटा सा ब्रेक, हाजिर होते हैं। स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं मुकाबला। मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं लगातार। तीन राज्यों का चुनाव खत्म हुआ, दक्षिण के राज्य तेलंगाना में congress पार्टी को जीत हासिल हुई, उत्तर के तीन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी जीती। जीतना हारना ये चुनाव में होता है, होता रहेगा, लेकिन इसके बहाने आप अगर वोटर को कोसना शुरू कर दें या इसके बहाने देश में दक्षिण उत्तर की राजनीति शुरू कर दें, कोई हिंदू मुसलमान की राजनीति के सहारे है, कोई अगड़े पिछड़े की राजनीति के सहारे है। तो आखिर ये क्यों हो रहा है, इस पर हम लोग बात कर रहे हैं। ब्रेक से पहले सवाल के के शर्मा जी से पूछा गया कि ये आरोप लगा रहे हैं कि विपक्षी पार्टियां, इंडिया गठबंधन की पार्टियां जो है देश को नॉर्थ साउथ में डिवाइड करने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा आपने जाति विभाजन के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी, जब आपने एक एक नेता, मंत्री, सांसद, प्रधानमंत्री सबकी जाति बताना शुरू किया।
नहीं सौरभ जी, जाति बताना ये दर्शाना है कि उनका प्रतिनिधित्व कितना है। ये बताना कि एक घोर आदिवासी क्षेत्र से एक सामान्य परिवार की महिला, आदिवासी महिला आज देश की राष्ट्रपति बनी है, तो ये क्या उस समाज को, उस आदिवासी समाज का प्रतिनिधित्व नहीं को दर्शाना गलत है?
अगर प्रतिनिधित्व है,
या यदि हम ये कहें कि आज इतने ओबीसी जो है, 29 ओबीसी जो है के मंत्री आज हमारे इस मंत्रिमंडल में हैं जो प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, 19 से ज्यादा जो है ट्राइबल मंत्री हमारे यहाँ वो प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, तो ये बताना क्या गलत है? लेकिन इनका क्या हिसाब है? ये तो जाति के बीच में जहर बोने की कोशिश कर रहे हैं। अब मुझे तो आश्चर्य है समाजवादी के प्रवक्ता का कि इन्होंने लोहिया जी का सिद्धांत पढ़ा या नहीं पढ़ा। लोहिया जी तो जातिवाद के घोर विरोधी, ये कौन सा समाजवाद है?
लोहिया जी ने कहा था पिछड़ा पावे 100 में से 60।
ये कौन सा समाजवाद है? ये इनको तो समाजवाद का नाम से इनका तो एक मिनट सुन लीजिए, मैंने बीच में नहीं बोला था, मैंने
आपने लोहिया जी को पढ़ा नहीं। लोहिया जी ने कहा पिछड़ा पावे 100 में से 60, ये लोहिया जी के शब्द थे। दूसरी बात जाति, एक बस एक सवाल
अच्छा,
नहीं बोला था,
आपसे पूछूं, एक सवाल
कंप्लीट कर लेना अपनी बात,
मैं कंप्लीट।
पूछूं। अच्छा
आप ही का प्रश्न पूछा ना मैंने
अच्छा
ठीक है, एक
इनसे।
देखिए, समाजवाद का जातिवाद से क्या लेना देना, लेकिन ये तो समाजवाद जो है जातिवाद की बात तो आज कर रहे हैं घोर, और वो समाजवादी पार्टी अब बचे नहीं, अब तो परिवारवादी पार्टी है, एक ही परिवार का सब कुछ है।
सवाल पूछना था।
तो आज जो आप ये सारी लड़ाई सुनिए,
नहीं, इन्होंने तो ये भी कहा कि आपने गरीबों को आरक्षण दिया, उसमें पिछड़ों का हक मार दिया।
नहीं ये तो
नहीं, गरीब आपने जाति बनाई गरीब, और गरीब में फिर आपने फर्क कैसे कर दिया?
नहीं, हमने आर्थिक रूप से जो गरीब वर्ग है हमने उनको जो है स्थान देने की कोशिश किया है और जिसका देश भर में स्वागत हुआ है।
सवाल ये है, जब आप कहते हो गरीब एक जाति है,
इनको तकलीफ जरूर हो सकती है क्योंकि एक गरीबों के कभी इनको चिंता इन्होंने की ही नहीं है, इनको तो एक परिवार की और एक वंश की चिंता है, तो इसलिए उससे ज्यादा ये क्या करेंगे, तो इनकी सोच भी नहीं बन सकती।
हमने समर्थन किया। थोड़ा जवाब दे दूं सौरभ जी, तो मैं बताता हूँ।
अच्छा ठीक है, वो जब
अभी आप
लेकिन मैं इतना सा और एक बात कह दूं कि मुझे आज भी ये लगता है कि ये जो राजनीतिक दल जो आप ये कह रहे हो अगड़ा पिछड़ा, ये दक्षिण और उत्तर जो कर रहे हैं, वास्तव में अपने राजनीतिक अस्तित्व की लड़ाई को लड़ रहे हैं।
ठीक है,
इन्हें लग रहा है कि अब हमारा जो है जिस ढंग से इनकी भी हालत देखिए ना क्या है, लोकसभा में इनके क्या प्रतिनिधि हैं, congress की तो जो हालत है कि आज विपक्ष का दर्जा भी नहीं मिल पा रहा है।
हमारी 10% वोट
तो आप
और उनको लगता है
शेयर बढ़ी है उत्तर प्रदेश में,
इसलिए मैं आपको कह रहा हूं तो
नई लड़ाई नया दिन, अभी 24 आएगा,
अभी
हाँ, तो इसलिए क्या स्थिति
देखेंगे।
2022 में हमारी 10% वोट शेयर बढ़ा है।
है, अभी इनको लग रहा है कि इसी तरह बांट के राजनीति करो, समाज को बांटो, उसके अंदर का जाति का जहर भरो ताकि हमारा वो चल सके।
सौरभ जी एक छोटा सा जवाब, सौरभ जी एक छोटा सा
शॉर्ट सब,
देखिए,
जवाब।
बोले बोले।
हाँ देखिए, अभी शर्मा जी ने कहा कि हम उनका प्रतिनिधित्व बता रहे हैं।
सौरभ जी।
अगर आप प्रतिनिधित्व देखना चाहते हैं और उनके सही में उनकी आर्थिक और सामाजिक हालत देखना चाहते हैं तो आपने जाति जनगणना से मना कैसे कर दिया? और जहां पे एलजेपी की बात कर रहे थे, आपके कितने नेताओं ने मना किया ये बात कि सबने मना किया, सबने मना किया।
किसने मना किया है? किसने मना किया है? किसने मना किया है जाति गणना? किसने मना किया है? क्या बात कर रहे हो आप?
आप जाति जनगणना करा दीजिए जाति जनगणना, कहिए हाँ, कहिए
आपको पता ही नहीं है सर, ये गलत जानकारी है।
इनकी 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 पार्टी का देखिए, मैं केवल फैक्ट रख सकता हूं।
हाँ, जाति जनगणना आपने मना किया, जाति जनगणना आप नहीं कराएंगे। दूसरी बात,
इनकी पार्टी में किसी ने ये नहीं कहा कि हम जाति जनगणना नहीं कराएंगे।
इन्होंने स्टेटमेंट में आपको रिकॉर्ड पे
बिहार में बिल्कुल
बाकायदा केशव प्रसाद
दिखा दूंगा, बड़े से बड़े नेता ने कहा है।
समर्थन में है, बिहार में
मौर्य जी ने सदन के अंदर बोला है।
आपने कहा 2018 में राजनाथ सिंह जी ने कि हम जाति जनगणना कराएंगे, उसके बाद 2022 के आप स्टेटमेंट देखिए, मैं अभी इतने आप बात कर रहे हैं, मैं निकाल के दूंगा आपके।
अरे भाई भाटी जी पढ़े लिखे लोग हैं, बिहार में भाजपा समर्थन कर रही है, कहाँ है,
दूसरा, एलजेपी वाले प्रवक्ता कह रहे थे कि हमारी जाति जनगणना, जिसके लिए उन्होंने लड़ाई लड़ी खुद 1990 में, आप अगर
ये पता नहीं कहां से ये स्टेटमेंट ला रहे हैं।
कहाँ है?
पार्लियामेंट का रिकॉर्ड निकाल के देख लें तो आडवाणी जी और उनके
अच्छा, जाति ये
अरे बिहार ले लीजिए
बीच में बहस हुई इसको लेके,
एक सेकंड एक सेकंड,
लेके,
इसी बहस को लेके।
जातियों की आबादी गिनना ये बंटवारा नहीं है?
सारी पार्टियां सहमत हैं।
नहीं, जातीय गिनना उसके हिसाब से ही तो आप उनका सामाजिक और आर्थिक विकास देख पाएंगे, आप उनको
अरे तो बिहार में तो समर्थन हो
क्यों पूरे
जभी तो
गया ना,
भारतीयों का विकास क्यों नहीं देखना
प्रतिनिधित्व दे पाएंगे।
कहाँ है आप?
आप देखना, हम तो कह रहे हैं पूरा सबकी जाति जनगणना होगी तो किसी पर्टिकुलर जाति की नहीं होगी।
चाहते आप? आप पूरे भारतीयों का विकास क्यों नहीं देखना चाहते? आप पूरे भारतीयों का विकास क्यों नहीं देखना चाहते?
अगर जाति जनगणना होगी तो सभी जातियों की होगी।
नहीं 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 नहीं, आप बांट के क्यों काम करना चाहते हैं?
हमने कब कहा कि ये जातियों में फर्क करके करिए? आपको अगर सामाजिक और आर्थिक न्याय देखना है तो आपको सबके लिए देखना पड़ेगा।
आप बांट के क्यों काम करना चाहते हैं?
ऐसा थोड़ी है कि आप सेलेक्टिव कर देंगे।
अच्छा उपाध्याय जी, देखिए दिक्कत क्या है कि कोई भी पार्टी होती है, कोई भी राजनीतिक दल है देश के किसी भी हिस्से का, उसको कोई ना कोई तो आइडेंटिटी चाहिए। वो अपने आप को किसी वोटर से जोड़ने के लिए कोई ना कोई पहचान क्रिएट करता है, और अब जैसे ही आप वो करेंगे तो वो उसमें बंटवारा जो है समाज का वो उसमें निहित है, वो होगा ही होगा।
देखिए सौरभ जी, भारत की जो सांस्कृतिक बहुलता है और जिस तरह से धार्मिक और क्षेत्रीयता का जो भाव है, क्षेत्रीयता यदि देश के विकास के में काम आए तो मुझे लगता है देश की उन्नति में वो बाधक नहीं साधक हो जाता है। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, सभी विचारकों का, भारतीय विचारकों का ये विचार है और सभी पार्टियों ने किसी न किसी रूप में क्षेत्रीयता, क्षेत्रीय अस्मिता को भी बढ़ावा दिया, तभी क्षेत्रीय नेता, क्षेत्रीय भाषा, चुनाव के टाइम में क्षेत्रीय बात विचार, आचार व्यवहार का प्रयास करती है।
मुझे तो बड़ा आश्चर्य है सर इस विचारधारा पर।
पहली बात सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
एक बार सुन लें जरा, आपने ये बात कही थी कि नेहरू जी का की देन है ये
दूसरी बात, भारत के संविधान में भी सुनिए ना,
हाँ हाँ
समस्या, अतः
सुनिए ना,
बिल्कुल नेहरू जी ने किया है।
वो जवाब दे रहे हैं।
भारत के संविधान में भी 22 राष्ट्रीय भाषाएं जो है, अलग अलग क्षेत्रीय भाषाओं को भी प्रतिनिधित्व दिया गया है, अलग अलग क्षेत्रों के लोगों को भी कहीं ना कहीं रियायतें दी गई है। यही बहुलतावाद है, अनेकता में एकता भारत की पहचान है। इस पहचान को बनाए रखना विभिन्न फूलों के अंदर जो ही गुलदस्ता जो है हमारा तैयार होता है। और जो ये देश है, ये देश विभिन्न धर्मों, विभिन्न जाति, विभिन्न संप्रदाय के लोगों का है, सबकी अपनी पहचान, लेकिन संविधान के दायरे में हो, संविधान से बाहर होकर कोई नहीं। देश की जब बात आएगी सभी चीजें छोटी हो जाती है, देश बड़ा है और देश प्रथम है, हम भी मानते हैं और ये सभी को मानना चाहिए। इसमें congress, भाजपा और किसी पार्टी का और दल का नहीं।
सर देखें, आज तो चर्चाएं इस खतरनाक लेवल पर पहुंच गई हैं कि आप बोले ना कि दक्षिण उत्तर को ढो रहा है, दक्षिण के कमा रहे हैं, उत्तर के राज्य खा रहे हैं, ये नैरेटिव चल रहा है।
जहां तक बात सनातन की है, 10 सेकेंड, 10 सेकेंड जी, नहीं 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 नहीं, नहीं, ये ये जो लोग, ये वही लोग कर रहे हैं जिनको सियासत, सुनिए ना, सियासत करने वाले बंटवारे की राजनीति इस देश में कौन किया? मंदिर के नाम पे, मस्जिद के नाम पे, कब्रिस्तान के नाम पे, शमशान के नाम पे, फिर जब बात नहीं बनी तो उत्तर और दक्षिण के नाम पे, पूर्व और पश्चिम के नाम पे, मणिपुर के नाम पे, कभी मिजोरम के नाम पे।
क्यों, ये किसने किया ये अपने कुकर्म गिना रहे हैं।
एक ही पार्टी कर रही है, एक ही पार्टी बार बार कर रही है।
ये congress का कुकर्म है, ये congress का कुकर्म है, ये congress का कुकर्म है इस देश को बांटने का।
भाजपा का ये चरित्र है, आपका ये चरित्र है, आपका ये चरित्र है। आप सदैव यही कुकर्म करते रहे हैं। कभी कभी मंदिर के नाम पे करते हैं, कभी मस्जिद के नाम पे करते हैं। पूरा देश देख रहा है आपको।
मैं बताता हूं आपको, मंदिर के नाम पर आपने क्या किया कुकर्म।
क्या धर्म के नाम पे आपने क्या क्या नहीं किया। कभी किसी धर्म के लोगों को मारते हैं, कभी किसी धर्म के लोगों को बांटते हैं।
आपने, इसी congress ने सौरभ जी, इस देश में भगवान राम को काल्पनिक क्या एफिडेविट डाल दिया, जो सोनिया गांधी के कहे बगैर हो नहीं सकता था।
ये बांटने वाली मानसिकता आपकी है और पूरा देश जान। अरे भाई, राम सेतु को तो आपने कह दिया कि कल्पना है। अरे आपके गृह मंत्री ने कहा कि जो राम समुद्रम सेतु है वो काल्पनिक है।
गांधी खानदान की स्वीकृति के बगैर ये संभव नहीं था कि भगवान राम को कोई काल्पनिक कहे, और ये काल्पनिक कह के एफिडेविट दिया इन लोगों ने।
राम समुद्र सेतु जो है वो काल्पनिक है, किसने कहा?
हिंदू को आतंकवादी का दर्जा दिया इसी congress पार्टी ने, हिंदुओं को आतंकवादी कहा।
पार्लियामेंट के पटल पे आपने कहा, जरा पूछ लीजिएगा आपने, पार्लियामेंट के पटल पर आपके मंत्री कहते हैं कि राम समुद्रम सेतु जो है वो काल्पनिक है,
ये आपकी बांटने की राजनीति थी, ये तुष्टिकरण की राजनीति थी आप लोग की।
अच्छा चलो, एक जहां से हमने चर्चा की शुरुआत जहां से की थी, जब एक बात वो चली तो उपाध्याय, ठीक उपाध्याय जी,
है या नहीं? अरे लिखित में कहा है। तो झूठ और प्रोपेगेंडा फैलाना बंद कीजिए, सहूलियत की राजनीति बंद कीजिए, जाति और धर्म के नाम पे देश को बांटना बंद कीजिए।
एफिडेविट दिया था कि नहीं? दिया था कि नहीं? दिया था कि नहीं एफिडेविट?
पूरा देश जानता है राम समुद्र, अरे राम समुद्र सेतम समुद्र, अच्छा राम समुद्र सेतम को क्या कहा आपने?
दिया था कि नहीं एफिडेविट? भगवान राम काल्पनिक एफिडेविट दिया था कि नहीं? दिया था कि नहीं? दिया था कि नहीं एफिडेविट?
आपने दिया है एफिडेविट सुप्रीम कोर्ट में, झूठा बोल रहे हो।
क्या झूठ बोल रहे हैं यार? अरे इतना कम से हलाल गंगा मत पियो।
अरे राम समुद्र सेतु को आपने दिया है कि वो जो है आस्था का मामला है, वो है ही
सारा देश जानता है, सारा देश जानता है कि सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दिया आप।
चलिए अब तो राम मंदिर बन रहा है ना, अब चलिए, अब तो राम मंदिर बन रहा है।
नहीं। जो समुद्र बनाया था श्री रामचंद्र ने, उसको आपने सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दिया या नहीं, जरा बताइए जनता को।
ये बहस फिर किसी और दिन, ये बहस जो है इसके बाद हम फिर किसी और दिन करेंगे।
पार्लियामेंट के अंदर में दिया आपने, ये बात रखी है।
जहां से बात हमने शुरुआत की थी कि आज के एक हर देश की चुनावी राजनीति की एक हकीकत है।
देखिए, जाति धर्म के नाम पे बांटने से सियासत नहीं होगी देश।
उपाध्याय जी सुने तो आप उस वक्त शुरुआत में 2 मिनट नहीं पहुंच पाए थे, चर्चा ये चली थी कि क्या ये फैक्ट दिखाई दे रहा है कि इनको दक्षिण के अंदर अपनी जड़ें गहरी करने की जरूरत है, ये उस पर काम कर रहे हैं, लेकिन congress पार्टी ने उत्तर में हथियार डाल दिए क्या?
जी जी नहीं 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 नहीं, congress पार्टी के लिए देश का एक एक कोना, कश्मीर से कन्याकुमारी, कच्छ से कोहिमा हमारा है।
मैं शुद्ध चुनावी बात कर रहा हूं केवल अभी।
हमारा का मतलब ये देश है। हम सियासत के लिए नहीं, चुनाव के लिए नहीं, इस देश को बचाने और देश की बुनियाद को मजबूत करने का काम कर रहे हैं।
नहीं, वो ठीक है, मैं आइडियोलॉजिकल बात नहीं कर रहा सर, मैंने कहा ना आपसे, मैं इलेक्टोरल पॉलिटिक्स की बात कर रहा हूं।
ये सियासत कर रहे हैं क्योंकि इनको इसी में फायदा है, इनको देश बंट जाए।
उपाध्याय जी सुने, हाँ, क्या नॉर्थ में आपको अब गुंजाइश नजर नहीं आती?
इलेक्ट्रो पॉलिटिक्स की बात मैं भी कर रहा हूं। इलेक्ट्रो पॉलिटिक्स में हमेशा गुंजाइश है। 40% वोट आया है छत्तीसगढ़ में, 39% rajasthan में, और मध्य प्रदेश में
कहां पर, कहां पे, कहां पे?
नहीं, वोट तो आया है, बात सही है।
जरा पूछ लीजिए कितना आया है।
नहीं नहीं नहीं, आप इनकी और भी तो देखिए।
अरे भाई कितना आया है? फिर झूठ, फिर झूठ, फिर झूठ।
मुझे बताइए पूरे इसमें इनके पास कितने राज्य हैं?
अरे भाई मध्य प्रदेश में कितना वोट है? मध्य प्रदेश में कितना प्रतिशत है?
इनके पास कितने राज्य हैं उत्तर भारत में?
नॉर्थ में ये हिमाचल में है, दक्षिण में आप कहीं नहीं है।
अरे भाई ये राज्य की राजनीति नहीं, इस देश की राजनीति हम करते हैं।
नॉर्थ में ये हिमाचल में है, साउथ में आप कहीं नहीं है।
आप राज्य की राजनीति अभी भी कर रहे हैं।
मैंने सांसदों का गिना दिया, और अभी मैं दूसरी गणना आपको बताता हूं, दूसरी गणना भी बताता हूं।
अभी भी आप राज्य की राजनीति, जाति की राजनीति, धर्म की राजनीति और क्षेत्र की राजनीति कर रहे हैं।
सौरभ जी सुनिए, सौरभ जी सुनिए,
हम देश की राजनीति कर रहे हैं।
अच्छा हाँ बोले,
लगभग 135 लोकसभा,
हमारा काम इस देश के संविधान को बचाना।
एक मिनट उपाध्याय जी, एक ये कुछ
नहीं, हमारा प्रश्न गलत
रुक जी,
गिनती बता रहे हैं, फिर आप बताइएगा।
बीच में उन्होंने कर दिया ना, तो बीच
हाँ मैं गिनती बता देता हूँ इसके बाद।
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके, ठीक, अनफेयर है थोड़ा, उनकी बात रहेगी, कंप्लीट करें।
में डिस्टर्ब कर दिया। मैं दोनों तरफ होनी चाहिए। देखिए, ये कह रहे हैं राज्य की राजनीति, हम इस देश की राजनीति, यहाँ धर्म जाति और क्षेत्र के बंटवारे की राजनीति नहीं, देश को मजबूती करने की राजनीति कर रहे हैं।
अरे तो बयान क्यों नहीं दे रहे rahul gandhi?
इनके लिए क्षेत्र है, इनके लिए धर्म है, इनके लिए जो है जाति है, यही करते हैं और पूरा देश देख रहा है।
चुप्पी क्यों बचा के बैठे हुए हैं? rahul gandhi को बोलो ना कहाँ छुपा हुआ है, कहाँ छुप गए जाके वो? हार के बाद दिखाई क्यों नहीं पड़ रहे?
और जब समय आएगा तो न ये जाति पर आएंगे, न ये धर्म पर, कुछ नहीं
हार के बाद दिखाई क्यों नहीं पड़ रहे? 4 दिन से कहाँ छुपे बैठे हैं वो?
चलिए ठीक है, ठीक।
आते हैं, ये अपने पर आ जाते हैं।
नहीं अपने पे क्या नहीं।
आप क्या गणना बता रहे थे?
सौरभ जी मुझे बताइए, मुझे एक चीज बताइए सौरभ जी, सुन लीजिए।
लाभ जहां इनको लाभ दिखता है वहीं जाते
उपाध्याय जी, उपाध्याय,
पहले तो मैं ये पूछ
हैं, कोई सगा नहीं
ओके, उपाध्याय
रहा हूँ,
जिनको इन्होंने ठगा
जी, उपाध्याय जी, ठीक ठीक।
congress के प्रवक्ता इसका जवाब दे देंगे कि rahul gandhi 4 दिन से छुपे कहाँ हैं, कहाँ है वो?
नहीं।
इतने बड़े बड़े घटनाक्रम हो रहा है, उसके बाद उसमें जो है मुंह में दही जमा के बैठे हुए हैं और ये हारने के बाद शकल तक नहीं दिखा पा रहे।
नहीं नहीं, अच्छा, प्रधानमंत्री जी कहाँ दही जमाए हुए हैं, कौन से मुद्दे पर बोल रहे हैं, जरा बता दीजिए ना, कौन से मुद्दे पर?
नहीं कहाँ, हर मुद्दे पे बोल रहे हैं वो। 3 दिन से सलाह दे रहे हैं आप लोग को कि सकारात्मक राजनीति कीजिए, नहीं तो इससे भी बुरा हसर हो जाएगा।
आज पार्लियामेंट में कितनी चर्चा किया उन्होंने, पार्लियामेंट में कहाँ थे वो?
अब मैं दूसरा आंकड़ा बताता हूँ सर, अब मैं दूसरे आंकड़े बताता हूँ।
मणिपुर में अभी हत्याएं कल हुई है, प्रधानमंत्री जी कहाँ हुए हैं?
ये कोई आंकड़ा दे रहे हैं, जरा सुने तो फिर उसके बाद तभी आगे बात होगी।
अब आंकड़ा इससे साबित हो जाएगा आपकी
जयपुर में एक
हाँ बताइए
क्या स्थिति है।
करनी सेना के
बताइए बताइए।
देखिए, लगभग 135 दक्षिण भारत से लगभग 135 137 सांसद आते हैं।
अध्यक्ष को मारा गया, कहाँ मुंह में दही जमी हुई है?
मैंने उसमें बताया कि उसमें 29 सांसद हमारे और 27 सांसद congress पार्टी के हैं, ठीक है। बाकी बचे कहाँ गलत है?
गलत गलत डाटा है आपका, मैं ही करेक्ट कर देता हूं आपका, सुनिए ना, करेक्ट कर देता हूं, आपका 30 है, मेरा 29 है, आप गलत कर रहे हैं।
नहीं कहाँ बताओ मुझे। हाँ बताओ बताओ बताओ, हाँ बताओ आप। हाँ? नहीं कहाँ पर है? आप गिनाओ ना मेरे को।
मैंने डाटा आप ही को दे दिया, बस
अरे आप गिनाओ।
आप ही को ज्यादा बता रहे हैं, आप ही को ज्यादा बता रहे हैं।
आपको ज्यादा ही मैंने कर दिया, फिर भी आपको गलत है, आप ही को डाटा नहीं है।
हाँ तो मैं कह रहा हूँ ना, हम 29 हैं, आप 27 हैं।
देख लीजिएगा, देख लीजिएगा फिर,
चलिए 29, 27 या
हाँ हाँ देख लीजिए ना, मेरे
अरे
30, 29,
पास आंकड़ा है।
देख लीजिएगा भाई, मैं तो
हाँ
चले चले। अच्छा फिर,
आपको अच्छा ही दे रहा हूं, फिर भी आपको नहीं, क्योंकि आपकी मानसिकता है वही।
मैं आपको कागज पढ़ के ये लो, अभी आप, मैं आपका ज्ञानवर्धन कर देता हूँ।
मैं ज्ञान मेरे पास भी है, आप ही का ज्ञान लाया हूं मैं भी।
हाँ कहाँ है आप मिलाइए, आप मिलाइए, आप मिलाइए सौरभ जी, आप
अरे भाई, वो
अच्छा चलिए ना, आप
मिलाइए।
जो
आगे बताइए ना।
नहीं अब आप तो इनका तो मैं ज्ञान बता ही दूं कि ये कितने बड़े मूर्खता में है।
पर्ची पर लिखे हैं, वो पर्ची पर लिखने से थोड़े होता है। वो पर्ची पर लिख करके ज्ञानवर्धन मत कीजिए।
पर्ची में लिख के इसीलिए तो मैं बता रहा हूँ, मैं लिख के लाया हूँ
अरे देख लीजिएगा ना जाके, अरे
अरे बताएं तो,
आपके लिए।
जाके देख लीजिएगा, छोड़िए,
बताइए तो।
देखिए, आंध्र प्रदेश में congress 0 सीट, केरला में 15 सीट।
जाके देख लीजिएगा, जाके देख लीजिएगा।
अपना अपना ही बताइएगा।
हाँ अपना ही बता रहा हूँ, मेरा तो हमारा तो गिन लीजिए।
अरे भाई,
कर्नाटक में 25 सीट है
हाँ
वो डाटा इलेक्शन कमीशन के उस पर साइट पे है।
हमारे पास, तेलंगाना में 4 सीट है, 25 4 29,
बस हो गया, यही चाहना।
अरे इलेक्शन
हाँ ठीक है,
ठीक है। अब आइए, हाँ
कमीशन पर है डाटा,
एक मिनट
इलेक्शन कमीशन का ही डाटा है भैया, हाँ इतना ही बता दे रहा हूँ, चैलेंज कर रहा हूँ तुम्हें।
वो छोड़ दीजिए, काहे को इतना बेचैन है? गूगल कर लीजिएगा, गूगल हम भी आपको करके दिखा देंगे।
बोलिए।
अब देखिए, तमिलनाडु में जो है congress के पास 8 सीट है,
मुद्दों पर आइए, मुद्दों पर, मुद्दों पर आइए, मुद्दों पर आइए, कहाँ
ठीक है।
ठीक है।
किसका कितना सीट है सबको पता है।
इसके बाद तेलंगाना में congress के पास 3 सीट है, 11 हो गए।
11,
कर्नाटक में 1 सीट है। अब जोड़ लीजिए आप, 15 + 8 + 3
12,
ये सांसद गिनाने की बजाय ये बता दीजिए काला धन कब आ
+ 1,
27 हो गया ना।
रहा है,
हाँ
12, 12 और 15, 27 हो गया।
बुलेट ट्रेन में आ रहा है या वैसे ही आ
ठीक है,
27 और हमारे 29,
जाएगा? आप वो बताइए, सांसद मत
हाँ ठीक है।
ठीक है,
गिनाइए, कितने सांसद है
तो आप कह रहे हैं आप इनसे बड़ी पार्टी है साउथ में।
साउथ में भी।
वो आप 2024 में बदलने वाले हैं।
लेकिन मैं दूसरी बात, जो दूसरा आंकड़ा बताना चाह रहा हूँ, जो आप
यही तो मैं कह रहा था, तो ये गलती,
अरे जरा वो
समझना चाह रहे हैं,
यही तो मैं कह रहा था
पांडे जी के पास जाऊंगा मैं।
आप सुनिए सुनिए,
शर्मा जी
कंफ्यूजन में है
आप बचे, सुन लो भैया, आप काहे को परेशान हो रहे हो, आप कहीं नहीं हो, आप यूपी के बाहर कहीं नहीं, आप
ये बताइए कि आप बताइए, हम 37% यूपी के अंदर हैं, आप कहीं नहीं
ये।
कुछ नहीं हो।
सौरभ
है, हम
आप सुनिए,
जी, एक
37% है, आप
आप मेरी बात सुनिए,
अरे एक एक करके सर, एक एक सर, एक
सौरभ जी एक एक
2-3% आ गए बस।
एक करके।
डाटा है,
आप सुनिए, आप सुनिए।
आपकी बात हो गई शर्मा जी।
जरा देख लीजिए कितने का है ये,
नहीं मैं आप उत्तर भारत की
वो
30 है और 29 है।
भी बता दूं।
आंकड़े गिना रहे हैं,
हाँ नहीं, नॉर्थ
उत्तर भारत
19 में क्या आए थे,
का तो हम जानते ही हैं,
नहीं,
अरे 24 आ रहा है, 24 की बात करिए, 29
नॉर्थ का तो हम जानते ही हैं।
नॉर्थ में
ये देख लीजिए
में क्या, 19 में क्या हुआ
4 450
वो क्या डाटा है वो
थोड़ी है।
सीटों में।
मैं नहीं है, अमर उजाला का वो रिपोर्ट है, आप देख लीजिए, देख लीजिए आप।
अरे अमर उजाला करने भैया ये आंकड़ा देखो ना।
अरे आंकड़ा ही मैंने दे दिया आपको,
वही बात है।
हाँ,
नहीं
आप ही को अपना डाटा
तो अब मैं कहता
आंकड़ा वो बताइए,
नहीं याद है।
अच्छा, ठीक ठीक ठीक
काला धन 50-50% कैसे बढ़ा स्विस बैंक में, ये बता दीजिए।
नॉर्थ में 450 सीट है, लगभग 450 सीट है।
कितने प्रतिशत वोट आए हैं?
450 सीट में कुल 25 सीट इनके पास
अरे
आंकड़ा हम पूछ रहे हैं, आप
है,
भाई कितने
बता दीजिए।
ठीक है।
बाकी 274 सीट हमारे
प्रतिशत वोट आए हैं ही ना बोलो भाई।
सौरभ
पास है।
अभी मुझे
जी, एक सवाल, एक आंकड़ा हमसे।
ये धरातल, ये जमीन पर है, यहाँ पर
गलतफहमी में मत जिए, congress पार्टी पूरे देश में है और पूरे देश में रहेगी,
पांडे जी जो हैं, पांडे जी एक लेख दिखा रहे थे और वो बात सही है। देखिए
कहीं नहीं है।
पूरे देश में है।
एक मिनट सर, एक मिनट, देखिए आप एक आपके साथी बोलना चाह रहे हैं।
ये सीट के जीत लेने से आप अहंकार में मत रहिए।
उपाध्याय जी, अभी आप मुझसे जो आप मुझे दिखा रहे थे बात सही है।
जी जी
देखिए इंडिया अलायंस की कोशिश, congress की कोशिश ये होगी कि भारतीय जनता पार्टी को ये बताएं कि भैया दक्षिण की पार्टी नहीं है, ये आउटसाइडर्स हैं साउथ के अंदर। वो ठीक है, वो उनकी रणनीति हो सकती है, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब कोई इस किस्म की भाषा का इस्तेमाल करता है, आप किसी को श्रेष्ठ और किसी को निम्न बताने की कोशिश करते हैं, उसमें प्रॉब्लम।
देखिए मैंने देखिए देखिए सौरभ जी, मैंने शुरू में ही कहा 10 सेकंड सिर्फ दे दिए, 10 सेकंड ज्यादा नहीं।
बहरहाल मैं अब सर उनका समय, इनका समय गलत, ये गलत बात उपाध्याय जी प्लीज, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं।
हमने सदैव उसको कंडेम किया है, वो गलत है।
मैंने आपकी बात सुन ली, मैं सेंथिल कुमार की बात कर रहा हूं जो इंडिया अलायंस के मेंबर है, जिनकी पार्टी है।
कोई भी भारत को बांटने का काम करे किसी भी पार्टी का व्यक्ति, उसको हम नहीं मानते।
ठीक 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 नहीं, लेकिन क्या ये बात सही नहीं है?
हाँ, उनको भी मैं कह रहा हूं कि वो भी गलत किया है उन्होंने। अब इससे ज्यादा क्या कहें हम।
एनडीए को भी अगर अपनी 14 और 19 की परफॉर्मेंस को रिपीट करना है तो उत्तर के जितने राज्य में जहां आप सैचुरेशन पर हैं, बिल्कुल 100% पर है लगभग, मुमकिन है कि इस बार आपसे कुछ सीटें छीने, मैं मुमकिन शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं, तो दक्षिण में चाहिए होगा ना कुछ आपको।
नहीं, बिल्कुल आपकी बात ठीक है। इसलिए आप 2014 से शुरू करें जब एनडीए की सरकार दिल्ली में बनती है, और आज हम 24 की बात कर रहे हैं। क्या ग्राफ था हमारा दक्षिण भारत में, वो बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है? नॉर्थ ईस्ट में भाजपा और एनडीए नहीं होती थी, आज वहाँ हम दो राज्यों में मिलकर के शासन चलाने का काम कर रहे हैं। तो चिंता का यह विषय नहीं। मैं मानता हूं और साधुवाद और बधाई देता हूं कि ये दक्षिण की बड़ी पार्टी है। मैं इनसे एक सवाल पूछता हूं, केरला में फिर सीट कम्युनिस्ट आपको देगा या आप उसको देंगे? इनकी लड़ाई आपस में गठबंधन की दक्षिण में भी होने जा रही है, ये सिर्फ अखिलेश यादव तक सीमित नहीं है। और तीसरी बात कि इस बात में तो एक सच्चाई है जो स्टालिन का बयान आया है कि हम उत्तर भारत को ढो रहे हैं, आर्थिक रूप से उत्तर भारत दक्षिण भारत पे डिपेंड है।
आपको सीट मिलेगी बिहार में, ये भी बता दीजिए।
इस डिस्पैरिटी के लिए, इस आर्थिक पिछड़ेपन के लिए कौन जिम्मेवार है? श्रम हमारा, पूंजी हमारी, टैलेंट हमारा, और फायदा उसका दक्षिण भारत को। ऐसी
देखिए फिर मैं
देखिए अब
आर्थिक व्यवस्था
इसको कंडेम कर रहा हूं, मैं
आपको भी ये उत्तर दक्षिण वाली
नहीं, ऐसी
कंडेम कर रहा हूं इस बात
बात नहीं करनी चाहिए ना।
आर्थिक व्यवस्था के लिए congress जिम्मेवार है, पूरी तरह से congress जिम्मेवार है।
को। अजय जी, मैं आप जैसे विद्वान से आशा नहीं करता हूं कि ऑन रिकॉर्ड जो है आप फिर दक्षिण और उत्तर में बांटने का काम कर रहे हैं। मुझे लगता है ये शर्मनाक है।
नहीं, आज ये सवाल पूछा जाएगा, जब पूंजी हमारी है, श्रम हमारा है, कोयला हमारा है, बॉक्साइट हमारा है, सल्फर हमारा है, तो आखिर क्यों हम आर्थिक रूप से पिछड़े हैं?
हाँ, इस सवाल ये एक एकेडमिक डिस्कोर्स का नहीं, ये राजनीतिक पार्टी के आप प्रतिनिधि होकर आप जो है फिर दक्षिण और उत्तर में बांट रहे हैं। पूरा देश देख रहा है अजय जी कि आप दक्षिण और उत्तर को बांटने का काम वही साजिश कर रहे हैं जो भाजपा चाहती है।
आपने हमें क्या दिया? नक्सलवाद, आतंकवाद। आपने 70 साल तक
आप अलायंस पार्टनर है भाजपा के और
ठीक है,
ये विवाद की
भाजपा आपसे करवा
चलें
राजनीति की और उत्तर
रही है। हम हर अलायंस पार्टनर यही कर रहा
उपाध्याय जी, पांडे
भारत को और
है कि कभी
जी, पांडे जी, पांडे जी,
उत्तर
उत्तर को दक्षिण से, कभी
ठीक। मैं सिर्फ इतना
भारतीयों को
दक्षिण को उत्तर से लड़वाओ,
कहना आपका
आपने पिछड़ा
कभी पूरब से पश्चिम को कभी पश्चिम को पूरब से लड़वाओ।
आप इनसे ये प्रश्न पूछें कि इस व्यवस्था से किसका नुकसान हुआ और क्यों हुआ, ये तो ठीक है, लेकिन हाँ, लेकिन ये उत्तर और उत्तर भारत
और खुद rahul gandhi उत्तर भारत से आते हैं।
फिर मैं कह रहा हूं कि rahul gandhi इस देश से आते हैं, उत्तर और दक्षिण से नहीं आते हैं।
की ये इस किस्म की राजनीति जो है बड़ी खतरनाक है। इसको हम शायद इसके परिणाम को अभी सोच भी नहीं पाएंगे अगर इसी ढर्रे पर आगे बढ़ती रही देश की राजनीति तो। उम्मीद करते हैं ऐसा नहीं होगा।
नहीं, लेकिन congress का तो सत्यानाश होगा।
उपाध्याय चले,
इन्होंने जो सनातन का समूल नाश की बात की है, ये लिख ले, इनका सत्यानाश तय है।
उपाध्याय जी, पांडे जी, शर्मा जी, भाटी जी, आज समय इतना ही था, मुकाबला में इतना ही।
आप जैसे पापियों के अभिशाप से कुछ नहीं होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आप तमाम हमारे मेहमानों का।